Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala Nirwan classes. जैसा कि जानते हैं फिजिक्स चल रहा है और फिजिक्स में जो आज टॉपिक पढ़ेंगे वह है धारामापी अर्थात GALVANOMETER. तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे GALVANOMETER क्या होता है या GALVANOMETER का इस्तेमाल हम किस तरह करते हैं या यह किस लिए बनाया जाता है, इसको इसकी उपयोगिता क्या है, इसको आज हम लोग समझेंगे। इसकी बनावट कैसी है, मैकेनिज्म क्या है, इसको समझेंगे। तो देखिए, आप जानते हैं GALVANOMETER का जो धारामापी है इसका मुख्य रूप से प्रयोग जो किया जाता है वह इसलिए किया जाता है कि किसी परिपथ में धारा है कि नहीं इसका मालूम करने के लिए। यह जो मालूमात जिस यंत्र से की जाती है कि विद्युत करंट है कि नहीं, यह वह वह युक्ति जिससे यह पता चले कि किसी सर्किट में करंट है कि नहीं, वह क्या कहलाती है, GALVANOMETER कहलाती है। तो क्या बोला कि विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति बताने वाले यंत्र को, है ना, धारामापी कहते हैं। हिंदी में आप समझिए, धारा मतलब करंट और धारामापी मतलब करंट को मापने वाला, सीधी बात है। तो धारा को मापने वाला क्या हो गया, धारामापी, या इसको इंग्लिश में कहेंगे तो GALVANOMETER. ऐसे एक तरह से कहा जाता है कि यह एक आमीटर है। आमीटर की जब रेसिस्टेंस लो कर दी जाती है तो वह एक GALVANOMETER की तरह काम करता है, क्योंकि वहां पर रेसिस्टेंस जीरो हो जाती है और बात पता चलती है। तो वह भी आप कह सकते हैं इसको कि एक ऐसा आमीटर जिसका रेसिस्टेंस जीरो है, या कह सकते हैं कि विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की उपस्थिति बताने वाले यंत्र को धारामापी कहते हैं, या कह सकते हैं एक ऐसा यंत्र जो विद्युत परिपथ में विद्युत की उपस्थिति को बताता हो, वो क्या है, धारामापी कहलाता है। इसमें अर्थात धारामापी में एक कुंडली होता है। कुंडली, कुंडली का मतलब समझते हैं क्या होता है। कुंडली जो होती है उसकी संरचना कुछ ऐसे भी होती है, जैसे यहाँ पर भी हमने एक कुंडली बनाई है, फिगर में बताएंगे हम लोग। तो यह जैसे एक है, यह मान लीजिए कोई कोर है, है ना, क्रॉड जिसको बोलते हैं, इसके ऊपर अगर कोई वायर लपेटी गई है इस तरह इस तरह करके, यह क्या होगी, कुंडली होगी। मतलब कि उसके बहुत ज़्यादा जो है वायर की जो लपेटों की संख्या होगी बहुत ज़्यादा होगी, तो वह कुंडली कहलाती है। इसमें एक कुंडली होती है जो चुंबकीय ध्रुव खंडों में ध्रुव चुंबकीय ध्रुव खंडों के मध्य स्थित होता है। एक कुंडली होती है जो चुंबकीय ध्रुव खंडों के मध्य स्थित होती है। अब बात आती है फिगर की। अब हम लोग फिगर से समझेंगे। देखिए यहाँ पर यह जो नॉर्थ और साउथ देख रहे हैं, यह फिगर पर आते हैं। यह जो चुंबक है यह एक मैग्नेट है और यह एक अस्थायी मैग्नेट है, परमानेंट मैग्नेट है, जिसमें नॉर्थ पोल और साउथ पोल इस तरह से बनी हुई है। और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर यह जो है मृदु लोहे अर्थात नर्म लोहे की क्रॉड है, अर्थात यह कह सकते हैं कोर है, नर्म लोहे की कॉर्ड या कोर जिसको बोलते हैं, या कुंडली जो बोलते हैं, ये यहाँ पर लगी हुई है। यहाँ पर स्प्रिंग है, स्प्रिंग से जुड़ा हुआ एक सूचक है जो एक जॉकी एक कांटे की तरह यहाँ पर लगा हुआ है, यह सूचक है। और यह हमारा पैमाना है जो अर्धवृत्ताकार आपको लग रहा होगा, ये पैमाना है। इस पर मालूम होता है ये जो रिड, ये जो सूचक है, ये इस पर दौड़ती है, इस पर चलती है।
ऐसे करके बताती है। जैसे मान लीजिए यह, यह कोई एक अर्ध ये है, अर्धवृत्ताकार है सूचक, तो इसके ऊपर जो है ये ऐसे जॉकी लगी रहेगी और ऐसे रीडिंग करेगी, ऐसे चलेगी, ऐसे ऐसे चलेगी। तो उसी तरह जो है यह बनी, बनी हुई है और यह कुंडली, ये वाली जो है कुंडली है और मृदु लोहे की क्रॉड है, यह लगी हुई है। अब जो है जैसे ही करंट आएगी तो यह इस पे जो है हलचल होगा और यहाँ से ये क्या, ये सूचक जो है ये रीड करेगी करंट कैसी है या नहीं है, क्या है, वह इस जॉकी से, इस कांटा से मालूम होगा। तो क्या बोला कि इसमें एक कुंडली होती है जो चुंबकीय ध्रुव खंडों के मध्य स्थित है। चुंबकीय ध्रुव खंड के मध्य यह एक कुंडली आप देख रहे होंगे, यह एक कुंडली है। अब क्या बोला, कुंडली से एक संकेतक है ना, कुंडली से एक संकेतक जुड़ा रहता है। आप देख रहे हैं कुंडली में स्प्रिंग है, स्प्रिंग से जुड़ा हुआ एक संकेतक है, एक सूचक है या संकेतक इसको आप कह सकते हैं। ये, ये जो जॉकी है, ये वाली कांटा है, ये क्या है, सूचक है, तो संकेतक है, जो एक अर्धवृत्ताकार स्केल पर घूमकर धारा की उपस्थिति बताता है। तो यह अर्धवृत्ताकार स्केल मतलब पैमाना, यही जो हमने बताया कि ये क्या है, एक स्केल है, एक अर्धवृत्ताकार पैमाना है जिस पर कि ये जॉकी जो है चलते रहती है और बताती है कि क्या स्थिति है, कैसा क्या है ना। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक जॉकी हम लगा दें तो यह जो है इसके ऊपर क्या करेगी, रीड करती रहेगी और शो करती रहेगी। तो यही कहा कि जो है ना कुंडली से एक संकेतक जुड़ा होता है और वही संकेतक जो एक अर्धवृत्ताकार स्केल पर घूमकर धारा की उपस्थिति बताती है, धारा की इस पर घूम करके धारा की उपस्थिति बताएगी। यह जीरो पर आ जाएगी, इसका मतलब धारा नहीं है, और अगर ये यहाँ आ जाएगी इसका मतलब करंट ज़्यादा है, है ना। इस यंत्र से ten to the power minus six ampere तक की विद्युत धारा को मापा जा सकता है। मतलब ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। इसमें क्या कहा, यह जो धारामापी है, GALVANOMETER है, इससे जो है आप ten to the power minus six है ना एम्पियर, इतना एम्पियर की जो है धारा को तक को आप माप सकते हैं। अब ten to the power minus six ampere कितना छोटा हुआ यह तो आप समझ ही सकते हैं। इस यंत्र से अर्थात इस GALVANOMETER से, इस धारामापी से ten to the power minus six ampere तक की विद्युत धारा को मापी जा सकती है। तो एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न बनता है कि GALVANOMETER से है ना या धारामापी से किस, आ, किस परिमाण तक की विद्युत धारा को मापी जा सकती है, तो वह होगी ten to the power minus six ampere. Ten to the power minus six ampere तक की विद्युत धारा को जो है धारामापी से मापी जा सकती है ना। इस यंत्र से, धारामापी से ten to the power minus six ampere तक की विद्युत धारा को मापी जा सकती है। और यह रहा आपका फिगर जो कि हमने बता ही दिया। हमको लगता है कि आप समझ पा, पाए होंगे कि धारामापी क्या है या GALVANOMETER क्या है। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद।